देश को आज रामनाथ कोविंद के रूप में नए राष्ट्रपति मिल गए हैं। रामनाथ कोविंद राष्ट्रपति के उम्मीदवार के रूप में पर्चा भरने के पहले बिहार के राज्यपाल के पद पर आसीन थे। खास बात यह है कि राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों की होड़ में उनके नाम की चर्चा भी नहीं थी। उनकी पहचान उत्तर प्रदेश से बीजेपी के एक दलित नेता के रूप में रही है। ये दो बार राज्यसभा के सदस्य रह चुके हैं। कोविंद पहले सरकारी वकील की भूमिका में थे। 1971 में बार काउंसिल के लिए नामांकित होने के बाद कोविंद ने दिल्ली हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में करीब 16 साल तक प्रैक्टिस की थी। रामनाथ कोविंद उत्तर प्रदेश से राष्ट्रपति बनने वाले दूसरे शख्स हैं। इनका जन्म 1945 को उत्तर प्रदेश के कानपुर देहात में हुआ था। कोविंद ने कानपुर विश्वविद्यालय से बीकॉम और एलएलबी की पढ़ाई की है। गवर्नर ऑफ बिहार की वेबसाइट के मुताबिक कोविंद दिल्ली हाई कोर्ट में 1977 से उन्नीस तक केंद्र सरकार के वकील की भूमिका में रहे थे, जबकि 1980 से उन्नीस सौ तिरानवे तक केंद्र सरकार के स्टैंडिंग काउंसिल में थे। उन्नीस सौ चौरानवे में कोविंद उत्तर प्रदेश में राज्यसभा के लिए सांसद चुने गए थे। वो 12 साल तक राज्यसभा के सांसद रहे और कई संसदीय समितियों के सदस्य भी रहे। वहीं आदिवासी, होम अफेयर, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, सामाजिक न्याय, कानून न्याय व्यवस्था और राज्यसभा हाउस कमेटी के चेयरमैन भी रहे। Kovind governors of Indian Institute of Management के भी सदस्य रहे हैं। 2002 में कोविंद ने संयुक्त राष्ट्र के महासभा को संबोधित भी किया है। इन्होंने छात्र जीवन के दौरान अनुसूचित जाति, जनजाति और महिलाओं के लिए भी काम किया। ऐसा कहा जाता है कि वकील रहने के दौरान कोविंद ने गरीब दलितों के लिए मुफ्त में कानूनी लड़ाई भी लड़ी है। कोविंद की शादी 30 मई 1974 को सविता कोविंद से हुई थी। इनके एक बेटे प्रशांत हैं और बेटी का नाम स्वाति है। राष्ट्रपति चुनाव के लिए 17 तारीख को वोट डाले गए थे। राष्ट्रपति चुनाव के लिए कुल 32 जगहों पर मतदान किया गया था। इसमें 29 राज्य और दिल्ली व पांडुचेरी समेत केंद्र शासित प्रदेश और संसद भवन शामिल हैं, जहां पर राज्यसभा और लोकसभा के सांसदों ने मतदान किया था। राष्ट्रपति चुनाव में इस बार हुई 99 परसेंट की वोटिंग अब तक की सबसे ज़्यादा वोटिंग कही जाती है।
कीजिए सब्सक्राइब हमारे यूट्यूब चैनल को, साथ ही Facebook, Twitter, Instagram, Google plus पर भी फॉलो करें। Linkedin पर भी आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं।